नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। अभी रिसेंटली भारत में लोकसभा चुनाव खत्म हुए, जहां पे अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज अपने अपने हिसाब से पैसे खर्च किए। अब टोटल पैसे जो खर्च किए गए थे अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज के द्वारा, वो कुछ होता है 1.3 ट्रिलियन, जहां पे भारत की जो जीडीपी है वो कुछ 3.5 ट्रिलियन के आसपास में है। अब साल 2024 के जो लोकसभा चुनाव थे उसमें इतने पैसे खर्चे किए गए कि ये दुनिया का सबसे एक्सपेंसिव चुनाव निकल के आया, जहां पे अगर आप एक वोट की कीमत जानना चाहेंगे तो वो पड़ेगा कुछ चौदह सौ रुपए। I am sure कि ये चीज सुन के अपनी कानों पे यकीन नहीं हो रहा कि एक वोट की कीमत चौदह सौ रुपए है, लेकिन वहीं पे दूसरी तरफ तकरीबन हर दिन ऐसे हमारे सामने इमेजेस आते रहते हैं जहां पे कहीं अंडर कंस्ट्रक्शन ब्रिज टूट जाता है, कहीं पे फ्लाईओवर टूट जाता है, लेकिन अगर जहां तक बात किया जाए अकाउंटेबिलिटी का तो वो चीज कंप्लीट तरीके से मिसिंग रहता है। और कहीं ना कहीं जो इसके पीछे जिम्मेदारी बनती है वो हम जो कॉमन सिविलियंस है उनकी बनती है, क्योंकि हर चीज को हम रिलीजन, कास्ट, पॉलिटिक्स के चश्मे से देखते हैं। तो जब हम अपने आप को रिलीजन, कास्ट इससे ऊपर नहीं उठाएंगे तब तक देश में ऐसे ही ब्रिजेस गिरते रहेंगे। ये है हमारे सामने इंडिया टुडे का आर्टिकल, जहां पे आप साफ और स्पष्ट शब्दों में देख सकते हैं कि कुछ 1.35 लाख करोड़ खर्च किए गए 2024 के चुनाव में। अब 1.3 लाख करोड़ के पीछे इतने सारे जीरो होंगे कि आपके हमारे जैसे आदमी उस जीरो को काउंट भी नहीं कर पाएगा, और अगर काउंट कर भी लें तो हमें ये समझ में नहीं आया कि उसको एग्जैक्टली हम पढ़े कैसे। इसी बीच अगर कोई भी ये कोशिश करता है कि वो सरकार से सवाल पूछे तो बहुत सारे लोग हमारे आसपास ही होते हैं जो हमें ये कह देते हैं कि ये इस पॉलिटिकल पार्टी के अगेंस्ट पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करता है, इसीलिए वो इस पॉलिटिकल पार्टी से सवाल पूछता है। बात ये नहीं है कि आप किस पॉलिटिकल पार्टी से ताल्लुक रखते हैं, लेकिन बात ये है कि जो फैक्ट एंड फिगर प्रेजेंट किया जा रहा है क्या वो सही है या गलत है। यहाँ पे जो इतने पैसे खर्चे किए गए हैं वो सिर्फ एक पॉलिटिकल पार्टी के द्वारा खर्च नहीं किए गए हैं, क्योंकि जो सरकार सत्ता में रहते हैं उनके पास सारा मशीनरी होता है, तो इसलिए चाहे कोई भी पॉलिटिकल पार्टी सत्ता में रहे वो सबसे अधिक खर्च करेंगे। वहीं अगर बात किया जाए तो भारत यूएस से या इसराइल से या अलग-अलग देशों से टेक्नोलॉजी लेता है, और बहुत बार ये भी कहा जाता है कि हमारे पास पर्याप्त पैसे नहीं है। लेकिन वहीं बात किया जाए चुनाव में खर्च का, तो साल 2020 में यूएस इलेक्शन में खर्च हुए थे कुछ 1.2 लाख करोड़, और वहीं भारत खर्च करता है 1.35 लाख करोड़। और साथ में अगर आप जीडीपी डिफरेंस देखेंगे भारत और यूएस का, तो एक बहुत ही बड़ा डिफरेंस है। यूएस की इकोनॉमी दुनिया की नंबर 1 इकोनॉमी है। तो ये सब बातों का आपको हमें ध्यान देना बेहद जरूरी है ताकि हमें समझ में आए कि हमारे पास पैसे की कमी बिल्कुल भी नहीं है, कहीं ना कहीं अकाउंटेबिलिटी कंप्लीट तरीके से मिसिंग है, और इसके पीछे का जो जिम्मेदारी बनता है वो इस देश के जो कॉमन वोटर्स है उनका बनता है। नॉर्मली किसी भी देश का जो कैपिटल होता है वो काफी अच्छे तरीके से उसको बनाया जाता है, वहां का जो इंफ्रास्ट्रक्चर होता है उसे बहुत ही कायदे कानून को ध्यान रख के बनाया जाता है। लेकिन जिस तरीके से अभी रिसेंटली Delhi Airport का कुछ एक हिस्सा गिर जाता है जिसमें एक cab driver की मृत्यु हो जाती है, और अगर आप वहीं पे देखेंगे तो उस वो जो cab driver था वो अपने घर का इकलौता कमाने वाला आदमी था। अब जैसे ही ये रिपोर्ट पब्लिक में आता है वैसे ही सरकार बढ़ चढ़कर उसे 20 लाख रुपए का मुआवजा देती है। अभी एग्जैक्टली ये कह पाना बेहद मुश्किल है कि 20 लाख उनके फैमिली को मिला या नहीं मिला। लेकिन आप इस चीज को सोचिए कि क्या उस इंसान की जान की कीमत सिर्फ 20 लाख रुपए थी? अगर कहीं पे भी इतना कंस्ट्रक्शन होता है तो बहुत सारे अलग अलग डिपार्टमेंट्स का इन्वॉल्वमेंट होता है। तो अगर इतने सारे डिपार्टमेंट्स का इन्वॉल्वमेंट होने के बावजूद भी हम एक अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप नहीं कर सकते हैं तो ये किसके ऊपर सवाल है? क्या ये सवाल हमारे सरकार के ऊपर नहीं है? क्या सरकार को इसके बारे में आके प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करना चाहिए? एक बात मैं दोबारा से याद दिला दूं कि मैं किसी सरकार के खिलाफ या पक्ष में मैं बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन बात हो रही है अकाउंटेबिलिटी की। और वहीं पे अगर बात किया जाए तो सिर्फ दिल्ली का इकलौता एयरपोर्ट नहीं है जिसका कि कुछ हिस्सा गिर जाता है, बल्कि जबलपुर का भी वही हाल है, जहां पे अभी कुछ दिनों पहले ही हमारे पीएम मोदी इसका इनॉग्रेशन करते हैं और तीन महीना के अंदर ही एयरपोर्ट के अलग अलग हिस्से गिरने शुरू हो जाते हैं। क्या कंस्ट्रक्शन का लेवल भारत में इतना बुरा है कि कोई भी चीज बनते बनते टूट जाता है? वहीं पे सारे पॉलिटिकल पार्टीज अपने अपने हिसाब से ये क्लेम करते हैं कि अगर वो सत्ता में आएंगे, लेकिन क्या कभी हम लोगों ने ये पूछा कि जो पिछले इलेक्शन में प्रोमिसेस किए गए थे उस प्रोमिसेस में कितना परसेंट फुलफिल हुआ? जिस तरीके से दिल्ली में हर साल कुछ इतना ही पानी भरा मिलता है हमें मानसून में, जिसको कि अगर आप देखेंगे तो आपको यकीन नहीं होगा कि ये किसी भी देश का कैपिटल है और ये खास करके भारत का कैपिटल है, जहां पे हम बार बार अपने इतिहास में जाते हैं और अपने हम सुनहरे काल को याद करते हैं और जहां पे हम खूब प्राउड अपने आप पे महसूस करते हैं। यहाँ पे सरकारें सिर्फ आती है, इनॉग्रेशन करते हैं और वो करके निकल जाते हैं, चाहे बात किया जाए दिल्ली का, चाहे बात किया जाए किसी और भी स्टेट्स का। लेकिन जब भी बात अकाउंटेबिलिटी की आती है तो political party A political party B के ऊपर शिफ्ट कर देते हैं और फिर political party B political party C के ऊपर शिफ्ट कर देते हैं। इसी बीच जो आपके हमारे तरह जो कॉमन सिविलियंस है वो इसी तरीके से हर साल अपनी जिंदगी को गुजारते हैं। अभी रिसेंटली जिस तरीके से भारत के नॉर्दर्न हिस्सा में गर्मी पड़ा, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी था हमारे एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री का, इसके बारे में किसी को नहीं पता। बीते एक सालों में हम लोगों ने जेन्युइनली कितने सारे पेड़ लगाए हमें ये नहीं पता। जेन्युइनली बीते कुछ सालों में हम लोगों ने जो हैवी इंडस्ट्रीज है वो सारे नॉर्म्स को फुलफिल कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं किसी को नहीं पता। इसी बीच कॉन्टिन्यूअस लोगों की जान जाती रहती है और अकाउंटेबिलिटी किसी का नहीं होता। आज कुछ और न्यूज़ है, कल कुछ और न्यूज़ रहेगा, परसों कुछ और न्यूज़ रहेगा। कहने का मतलब है कि समय दर समय एक न्यूज़ को दूसरा न्यूज़ रिप्लेस करता रहेगा और ये जो साइकिल है वो चलता रहे। ये किसी टाइम पे भारत के एविएशन मिनिस्टर थे और जब ये एविएशन मिनिस्टर थे तो इनके ऊपर बहुत सारे करप्शन के चार्जेस लगे थे और ईडी और सीबीआई इनके ऊपर बाकायदा इन्वेस्टिगेशन करने के बाद कोर्ट में सबूत को भी प्रेजेंट किए थे। लेकिन अभी ये करेंटली रूलिंग गवर्नमेंट का हिस्सा है, इसलिए एक एक करके इनके ऊपर जो कोर्ट में केसेस थे उसको क्लोज किया गया और इनके ही टाइम पे ये सारे कंस्ट्रक्शंस हुए थे। वहीं पे अगर बात किया जाए टैक्सेशन सिस्टम का, तो सरकार चाहे वो राज्य हो चाहे वो केंद्र हो, वो बढ़ चढ़कर हमसे तकरीबन सभी चीजों में टैक्स वसूलते हैं। और अगर हमारे लिए कोई स्कीम को लॉन्च किया जाता है तो जितने का वो स्कीम नहीं होता उससे कहीं ज्यादा तो एडवर्टीजमेंट में पैसे खर्च करके वो हमें बताते हैं कि सरकार हमें क्या दे रहे हैं, किस तरीके से अपने हार्ड अर्न पैसे को वो सरकार को दे रहे हैं और उम्मीद कर रहे हैं कि सरकार कम से कम जो एक बेयर मिनिमम रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल करे। वहीं पे अगर बात करें आप बिहार के बारे में तो नौ दिनों में वहां पे पांच ब्रिजेस।
गिर जाते हैं, कोलैप्स कर जाते हैं। और इन सब के बारे में कौन अकाउंटेबल है, मुख्यमंत्री या होम मिनिस्टर या केंद्र सरकार, किसी के बारे में कुछ पता नहीं है, क्योंकि किसी भी कंस्ट्रक्शन में इतने सारे डिपार्टमेंट का इन्वॉल्वमेंट होता है कि डिपार्टमेंट ए डिपार्टमेंट बी को जिम्मेदार ठहराता है, डिपार्टमेंट बी डिपार्टमेंट सी को जिम्मेदार ठहराता है। इसी बीच चुनाव हो जाते हैं, इसी बीच कुछ ऐसे लीडर्स जो पॉलिटिकल पार्टी ए में थे वो कहीं और शिफ्ट कर जाते हैं, फिर कहीं और शिफ्ट कर जाते हैं, और जो आपके हमारे जैसा जनता है वो बस मंदिर मस्जिद जैसे डिबेट में ही रह जाते हैं। और कहीं ना कहीं एक जो बेसिक रिक्वायरमेंट जो हम उम्मीद करते हैं सरकार से वो भी मिसिंग होता है। तो कहीं ना कहीं इन सब के पीछे का जो जिम्मेदारी बनता है वो इस देश के जो कॉमन वोटर्स है उनकी बनती है, और इस चीज से हम इनकार नहीं कर सकते हैं। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.